हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में अगर आपका नेट नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो आपका मोबाइल डाटा चल नहीं रहा है, मोबाइल डाटा ऑन कर रहे हो, मोबाइल डाटा यहाँ पर से ऑन भी हो जा रहे हैं, लेकिन नेट जो है वो काम नहीं कर रहे, सारे ही ऐप्स में आपको ऑफलाइन दिखाया जा रहा है। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में इस इंटरनेट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इंटरनेट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद SIM card and mobile data का ऑप्शन आएगा, इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद जिस भी सिम में नेट नहीं चल रहा है उस सिम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। रीसेट एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और रीसेट एक्सेस पॉइंट्स पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही आपका जो एपीएन सेटिंग्स होता है वो रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन में नेट चलने लग जाएगा। फिर भी नहीं चल रहा है तो आपको फिर से सेटिंग्स में आना है, सर्च का ऑप्शन मिलेगा, सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको टाइप करना है रीसेट। रीसेट टाइप करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा reset network settings का, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद reset network settings पे क्लिक करेंगे, अपने फ़ोन का जो स्क्रीन लॉक होता है उसको डालेंगे और reset network settings पे क्लिक करके रीसेट कर देंगे। ऐसा करते ही आपका जो नेटवर्क सेटिंग्स होता है वो रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद आपके फ़ोन में नेट चलने लग जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में इंटरनेट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।